हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम चेकआउट करेंगे कि आप फ़ोन एंड Otp authentication अपने flutter application के अंदर कैसे इंप्लीमेंट करोगे। तो यहाँ पे मैं आपको डेमो शो अप कर देता हूँ जो हम इस वीडियो में कोड करने वाले हैं। अब यहाँ पे मैं आपको डेमो शो अप कर देता हूँ जो हम इस वीडियो के अंदर कोड करने वाले हैं। देखिए इस पेज के अंदर सिंपली जो नीचे आपको टेक्स्ट फील्ड शो अप हो रही है, इसके अंदर आपको अपना Phone number एंटर करना है। तो यहाँ पे मैं Phone number एंटर कर देता हूँ। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे रिसीव ओटीपी बटन के ऊपर क्लिक करना है। जब आप इस पे क्लिक करोगे सबसे पहले आपका कैप्चा वेरिफिकेशन होगा। अगर वो कंप्लीट होता है तो आपके डिवाइस के ऊपर एक ओटीपी सेंड होगा और हम नेक्स्ट स्क्रीन में मूव ऑन कर जाएंगे जहाँ पे आपको ओटीपी फिल आउट करना होगा। तो यहाँ पे रिसीव ओटीपी के ऊपर क्लिक करते हैं। तो यहाँ से हमारा कैप्चा वेरिफिकेशन हो रहा है, ये कंप्लीट हो चुका है। अब हम इस स्क्रीन पे दोबारा डायरेक्ट हो चुके हैं और यहाँ से हम अपनी Otp verification स्क्रीन पे मूव ऑन हो चुके हैं। और टॉप पे आपको ये देखिए एसएमएस आपको शो अप हो रहा है जिसमें आपका ओटीपी है। अब हमारा ओटीपी है ट्रिपल वन फोर फाइव फाइव। सबसे पहले हम यहाँ पे गलत ओटीपी फिल आउट करते हैं, मान लीजिए ट्रिपल वन, देन उसके बाद हमारा था फोर फाइव फाइव, तो यहाँ पे हम फोर फाइव सिक्स करते हैं। तो अब हम वेरीफाई एंड प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको टॉप से स्नैक बार शो अप हो जाएगी। तो ये देखिए आपको स्नैक बार शो अप हो रही है इनवैलिड वेरिफिकेशन कोड। अब हम यहाँ पे राइट वेरिफिकेशन कोड डाल देते हैं फोर फाइव फाइव। इसके बाद हम क्लिक करेंगे वेरीफाई एंड प्रोसीड के ऊपर, देन उसके बाद हम अपने होम पेज में रिडायरेक्ट कर जाएंगे। तो ये हम क्लिक करते हैं। अब हम पहुंच गए अपने होम पेज के ऊपर और यहाँ पे जो आपको बॉटम में लॉग आउट बटन शो हो रही है इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो आप एप्लीकेशन से लॉग आउट हो जाएंगे और सिंपली लॉग इन पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे करते हैं क्लिक और ये हम हो गए अपनी लॉग इन स्क्रीन के ऊपर रिडायरेक्ट। तो ये पूरा हम एप्लीकेशन कोड करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले इंट्रो चला लेते हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं अपना कोडिंग पार्ट। पर उससे पहले चलते हैं अपन अपने वन नोट एप्लीकेशन में और जो भी इसका कॉन्सेप्ट है पहले वहां पे डिस्कस करते हैं, फिर सिंपली यहाँ पे आके इसे कोड करेंगे। तो चलते हैं अपने वन नोट एप्लीकेशन के ऊपर। तो चलिए अब अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। सबसे पहला जो भी हमें फायरबेस के अंदर सेटअप करना है और सेकंड जो भी हमें चीजें फ्लटर के अंदर सेटअप करनी है। अब यहाँ पे जो हमारा पहला स्टेप है उसमें आपको फायरबेस कंसोल के ऊपर विजिट करना है और अपना प्रोजेक्ट क्रिएट करना है। देन उसके बाद जब आपका प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा आपको वहाँ पे एप्लीकेशन आईडी पास करनी है जो हम अपने वीएस कोड से गेट करेंगे। और यहाँ पे आपको एस एच ए वन की भी पास करनी पड़ेगी, क्योंकि जब आप गूगल ऑथेंटिकेशन या phone and O T P authentication use करते हो तो आपको वहाँ से एस एच ए वन की भी अपने प्रोजेक्ट के अंदर ऐड करनी होती है। तो सिंपली हम ये भी चेकआउट करेंगे कि हम अपने पर्सनल कंप्यूटर से एस एच ए वन की को कैसे गेट करेंगे। अब हमारे सेकेंड स्टेप में आपको कॉन्फ़िगरेशंस ऐड करनी होती है अपने फ्लटर प्रोजेक्ट के अंदर। अब यहाँ पे क्या होगा, देखिए फायरबेस कंसोल आपको एक Google services dot JSON file provide करेगा जो आपको अपने फ्लटर प्रोजेक्ट के अंदर प्लेस करनी होती है। देन उसके बाद आपको बिल्ड डॉट ग्रेडल में दो जगह चेंजेस करने होते हैं, वो मैं आगे आपको शो अप कर दूंगा। देन आपको लास्ट क्या करना होता है, जो भी आपने अपना फायरबेस में प्रोजेक्ट क्रिएट किया है उसमें आपको फोन प्रोवाइडर को इनेबल करना होता है। तो ये तीन स्टेप कंप्लीट करने के बाद हमारा फायरबेस का सारा सेटअप पार्ट कंप्लीट हो जाता है।
अब यहाँ पे फ्लटर की साइड में सबसे पहला आपका जो काम होगा वो आपको पैकेजेस पबगेट करने हैं। सबसे पहला पैकेज जो हम यूज़ करने वाले हैं वो होगा हमारा फायरबेस कोर। यहाँ पे जो हम सेकंड पैकेज यूज़ करेंगे वो होगा हमारा Firebase auth authentication के लिए। जो हम यहाँ पे थर्ड पैकेज यूज़ करेंगे वो हम यूज़ करेंगे अपना गेट पैकेज, ताकि हम नेविगेशन और स्नैक बार्स को इंप्लीमेंट कर पाएँ। और यहाँ पे फोर्थ हम यूज़ करेंगे अपना पिनपुट पैकेज। अब ये पैकेज हमारा ऑप्शनल है, आप चाहो तो यूज़र से जो भी ओटीपी फिल आउट करना चाहते हो वो सिंपली टेक्स्ट फील्ड में भी फिल आउट करा सकते हो। लेकिन आपने एप्लीकेशंस में चेकआउट किया होगा कि आप ओटीपी बॉक्सेस के अंदर फिल आउट करते हो, वहाँ पे फोर या सिक्स बॉक्सेस होते हैं, उनके अंदर आप अपना ओटीपी फिल आउट करते हो। तो यहाँ पे हम पिनपुट पैकेज का यूज़ करेंगे ये ओटीपी को इन बॉक्सेस में फिल आउट करने के लिए। अगर आपने पिनपुट पैकेज यूज़ नहीं किया है तो सिंपली आई बटन के ऊपर मैं आपको यहाँ पे लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप उसको पहले चेकआउट कर सकते हैं, देन इस वीडियो को यहाँ से कंटिन्यू कर सकते हैं। देन यहाँ पे जो हमारा सेकंड स्टेप होगा वो हमें अपने फंक्शंस कोड करने होंगे। तो टोटल हम यहाँ पे दो फंक्शंस कोड करेंगे। ओके, अब इसको थोड़ा स्लाइड करते हैं और मैं आपको एप्लीकेशन का फ्लो यहाँ पे पूरा एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए जो हमारा एप्लीकेशन होगा उसका जो हमारा रूट होता है वो हमारा स्टार्ट होता है मेन डॉट डार्ट से। अब यहाँ से हम एक क्लास को कॉल करेंगे जिसका नाम होगा रैपर, और रैपर ये डिसाइड करेगा कि अगर हमारा यूजर ऑलरेडी लॉग इन है तो डायरेक्टली उसे होम पेज पे रिडायरेक्ट कराना है, अगर ये लॉग इन नहीं है तो हमें इसे लॉगिन पेज पे रिडायरेक्ट कराना है। अब इसका लॉजिक क्या होगा, देखिए हम यहाँ पे यूज करेंगे स्ट्रीम बिल्डर, और इसके अंदर जो हमारी स्ट्रीम होने वाली है उसमें हम लिसन करेंगे Firebase instance dot auth state changes. अब ये हमें रिटर्न करेगा जब भी हम यूजर लॉग इन करेंगे या लॉग आउट करेंगे तो यहाँ से स्टेट चेंज होगी और यहाँ पे हम नोटिफाई हो जाएंगे। और सेकंड जो हमें इसके अंदर बिल्डर प्रोवाइड होता है उसमें हम चेक करेंगे अपनी इफ और एल्स कंडीशन। अब इसके अंदर जो हमें स्नैपशॉट मिलता है उसमें हम चेक करेंगे अगर स्नैपशॉट के अंदर डेटा है तो सिंपली होम पेज में रिडायरेक्ट करा दो, अगर डेटा नहीं है तो हम लॉगिन पेज में रिडायरेक्ट हो जाएंगे। अब देखिए होम पेज के अंदर हम क्या करेंगे, सिंपली आपको यूजर का यहाँ पे फोन नंबर मिडिल में शो अप करा देंगे और नीचे हम बनाएंगे अपनी एक लॉग आउट बटन। अगर यूजर इस बटन के ऊपर प्रेस करता है तो वो लॉग आउट हो जाएगा। जैसे ही यूजर लॉग आउट बटन के ऊपर क्लिक करेगा तो यहाँ से हम लॉग आउट हो जाएंगे और हमारा कोड रैपर से दोबारा से स्टार्ट होगा क्योंकि यहाँ पे स्ट्रीम में अभी चेंजेस हुए थे। तो ये होगा हमारा होम साइड का पूरा कोडिंग फ्लो। अब यहाँ पे जब हमारे पास स्नैपशॉट में कोई डेटा नहीं होगा तो आप रिडायरेक्ट हो गए लॉगिन पेज के ऊपर, और इस पेज में सबसे पहले आपको अपना फ़ोन नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद हम नीचे उसे एक सबमिट बटन प्रोवाइड करेंगे जिसके ऊपर वो अगर प्रेस करेगा तो हमारा फंक्शन ट्रिगर होगा जो यूजर के फ़ोन नंबर के ऊपर ओटीपी सेंड करेगा। जब ये ओटीपी सेंड हो जाएगा तो हम यूजर को एक नए पेज में रिडायरेक्ट कर देंगे जिसमें उसको ओटीपी यहाँ पे फिल आउट करना होगा। देन इस पेज में हम उसको एक और बटन प्रोवाइड करेंगे वेरीफाई ओटीपी। जैसे ही यूजर इस बटन के ऊपर क्लिक करेगा तो हम अपना फंक्शन ट्रिगर करेंगे जो चेक करेगा कि यूजर ने जो ओटीपी फिल आउट किया है वो हमारा वैलिड ओटीपी है कि नहीं है। अगर यूजर ने यहाँ पे वैलिड ओटीपी एंटर किया होगा तो हम क्या करेंगे, सारी स्क्रीन्स को रिमूव करेंगे और अपना एप्लीकेशन रैपर से दोबारा से स्टार्ट करेंगे, और इस बार रैपर के पास डेटा होगा तो सिंपली वो होम पेज में रिडायरेक्ट कर देगा। ओके, तो ये होने वाला है हमारे पूरे एप्लीकेशन का फ्लो। अब मैं इसको स्लाइड करके आपको ये शो कर देता हूँ कि हमें यहाँ पे फंक्शंस क्या कोड करने हैं। तो इसको मैं थोड़ा सा स्लाइड करता हूँ। देखिए जब आप फर्स्ट टाइम अपना एप्लीकेशन ओपन करेंगे और आपने लॉगिन नहीं किया होगा तो सिंपली आपके पास ये वाली स्क्रीन शो अप हो जाएगी।
इसमें आप जैसे ही अपना फ़ोन नंबर फिल आउट करोगे और रिसीव ओटीपी के ऊपर क्लिक करोगे तो हमें अपना फंक्शन ट्रिगर करना है। अब फंक्शन जो हम यूज़ करेंगे वो हम यूज़ करेंगे वेरीफाई फ़ोन नंबर, जो हमें फायरबेस इनबिल्ट प्रोवाइड करता है, जिसके अंदर आपको कुछ मेथड्स और वेरिएबल्स डिफाइन करने होंगे। तो ये मैं आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ। अब देखिए, सबसे पहला जो फंक्शन के अंदर आपको फ़ोन नंबर पास ऑन करना होगा, उस फ़ोन नंबर के पहले आपको यहाँ पे कंट्री कोड भी पास ऑन करना होता है। लेट्स से हम अगर इंडिया की बात करें तो आपको यहाँ पे प्लस नाइन वन और इसके साथ आपको सिंपली यहाँ पे फ़ोन नंबर अपेंड करा देना। देन सेकंड यहाँ पे वेरिफिकेशन कंप्लीटेड, ये हमारा एक फंक्शन होता है जो ऑटोमेटिकली ट्रिगर हो जाता है अगर ओटीपी अपने आप फिल आउट होता है। तो इसके अंदर आप अपना लॉजिक कोड कर सकते हो कि आप डायरेक्ट यहाँ से रैपर पे मूव करना और रैपर डिसाइड करेगा कि आगे कैसे प्रोसीड करना। थर्ड यहाँ पे होता है वेरिफिकेशन फेल्ड। अब ये भी हमारा एक फंक्शन होता है और यह फंक्शन हमारा जब ट्रिगर होगा जब यूजर के ऊपर अगर हम ओटीपी सेंड नहीं कर पा रहे या हमारे पास कोई भी और इशू आ रहा है, तो सिंपली हम क्या करेंगे, इसके अंदर जो भी एरर आई है उसको गेट करेंगे और यहाँ पे हम अपना स्नैक बार या पॉपअप यूज करके यूजर को नोटिफाई कर देंगे। देन फोर्थ होता है हमारे पास कोड सेंड, ये भी हमारा एक फंक्शन होता है और ये फंक्शन जब ट्रिगर होता है जब यूजर के डिवाइस के ऊपर हमने अपना वेरिफिकेशन कोड सेंड कर दिया होता है। ओके, और यहाँ पे आपको दो पैरामीटर्स प्रोवाइड होते हैं, पहला आपका वेरिफिकेशन आईडी और दूसरा आपका वेरिफिकेशन टोकन। और यहाँ पे आपको मेक श्योर करना है कि आपको ये वेरिफिकेशन आईडी सेकंड पेज में पास ऑन करनी है जहाँ पे यूजर ओटीपी फिल आउट कर रहा होगा। ये मैं आपको अभी एक्सप्लेन कर दूंगा कि हम इसे क्यों पास ऑन करेंगे। देन यहाँ पे फिफ्थ हमारा फंक्शन होता है कोड रिट्रीवल टाइम आउट फंक्शन। ये फंक्शन हमारा जब ट्रिगर होता है अगर आपने यूजर के फोन के ऊपर ओटीपी सेंड किया है और वो ओटीपी एक्सपायर हो गया तो उसके बाद आपको क्या लॉजिक कोड करना है, यहाँ पे सिंपली आप उसे कोड कर सकते हो। ओके, अब यहाँ पे जो हमारी सेकंड ओटीपी वाली स्क्रीन होती है इसके अंदर हमें क्या फंक्शन कोड करना है वो मैं आपको शो अप कर देता हूँ। देखिए, जैसे ही यहाँ पे यूजर ने अपना फ़ोन नंबर एंटर कर दिया और उसके डिवाइस के ऊपर ओटीपी सेंड हो गया तो आप इस स्क्रीन में मूव कर जाओगे और यहाँ पे आपको अपना ओटीपी इन बॉक्सेस के अंदर फिल आउट करना होगा। जब आपने ओटीपी इन बॉक्सेस के अंदर फिल आउट कर दिया तब आपको क्लिक करना है वेरीफाई एंड प्रोसीड बटन के ऊपर और इसके ऊपर हमें अपना फंक्शन ट्रिगर करना है। तो यहाँ पे फंक्शन ट्रिगर करने से पहले सबसे पहले आपको क्रेडेंशियल्स क्रिएट करने होंगे और इस क्रेडेंशियल्स के अंदर आपको दो चीजें पास ऑन करनी है। पहले आपको यहाँ पे वेरिफिकेशन आईडी पास करनी है और दूसरा आपको यहाँ पे एसएमएस कोड पास ऑन करना है जो आपको इस डिवाइस में गेट हुआ होगा। अब ये वेरिफिकेशन आईडी आपको इस पेज से मिलेगी जो हमने यहाँ पे कोड सेंड में आपको नीचे प्रोवाइड हुई थी। तो सिंपली हम क्या करेंगे, इस क्लास के कंस्ट्रक्टर के अंदर ये वेरिफिकेशन आईडी पास ऑन कर देंगे। देन सेकंड यहाँ पे जब आपने क्रेडेंशियल्स क्रिएट कर लिए देन आप यूज करोगे फायरबेस का इनबिल्ट फंक्शन जो होता है साइन इन विद क्रेडेंशियल्स और उसके अंदर जो आपने क्रेडेंशियल्स यहाँ पे क्रिएट किया सिंपली इस फंक्शन में आपको पास ऑन कर देना है। देन यहाँ पे अगर आपके क्रेडेंशियल्स वैलिड होंगे तो सिंपली आप क्या करोगे, अब यहाँ से सारी स्क्रीन आप रिमूव कर देना और रैपर से अपना एप्लीकेशन आपको दोबारा स्टार्ट करना होगा। तो सिंपली हम क्या लिखेंगे, गेट डॉट ऑफ ऑल और यहाँ पे हम क्लास का नाम पास ऑन कर देंगे जहाँ से हम अपने एप्लीकेशन को रिस्टार्ट कराना चाहते हैं। देन यहाँ से रैपर डिसाइड इस बार करेगा कि उसके पास डेटा प्रेजेंट है तो सिंपली होम स्क्रीन पे हम रिडायरेक्ट हो जाएंगे। और लास्ट में अगर आप लॉग आउट फंक्शनलिटी इंप्लीमेंट करना चाहते हो तो सिंपली आप क्या करना, जो आपकी लॉग आउट बटन होगी उसके ऊपर अगर हम क्लिक करेंगे तो हमें एक फंक्शन ट्रिगर करना है जो होता है Firebase instance dot sign out. तो सिंपली आप इसको ट्रिगर करना तो आप एप्लीकेशन से साइन आउट हो जाएंगे। तो ये है हमारा फ़ोन एंड ओटीपी ऑथेंटिकेशन का पूरा प्रोसेस।
अगर आपको यहाँ पे कोई भी इशू आया है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, अपन चलते हैं वीएस कोड पे और इसको स्टेप बाय स्टेप दोबारा से चेकआउट करते हैं, तो वहाँ पे मे बी आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो अब चलते हैं वीएस कोड पे और अपना सेटअप पार्ट स्टार्ट करते हैं। तो इसको करते हैं यहाँ से मिनिमाइज। तो चलिए अब अपना सेटअप पार्ट हम स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपको मूव करना है अपने क्रोम ब्राउजर के ऊपर और वहाँ पे आपको टाइप करना है फायरबेस। देन जो आपको यहाँ पे पहला लिंक शो होगा इसको आपको ओपन करना है। देन उसके बाद सिंपली आपको यहाँ टॉप राइट में शो होगा गो टू कंसोल, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। देन उसके बाद सिंपली यहाँ पे आपको अपना एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए आपको क्लिक करना है ऐड प्रोजेक्ट ऑप्शन के ऊपर। देन यहाँ पे आपको अपने प्रोजेक्ट का नेम पास ऑन करना है, तो यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं डेमो फोर। देन यहाँ पे आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। ये हमारा डेमो प्रोजेक्ट है, तो इसके लिए जो हमारे एनालिटिक्स होते हैं इसको हम ऑफ कर सकते हैं। देन आपको क्रिएट करना है क्रिएट प्रोजेक्ट के ऊपर और यहाँ पे फ्यू सेकेंड्स के अंदर आपका फायरबेस प्रोजेक्ट रेडी हो जाएगा। तब तक हम थोड़ा सा वेट करते हैं। अब यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है, तो सिंपली आपको क्लिक करना है कंटिन्यू बटन के ऊपर और यहाँ पे आपका प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा। देन उसके बाद आपको यहाँ पे चूज करना है कि आप किस प्लेटफॉर्म के साथ अपना प्रोजेक्ट इंटीग्रेट करना चाहते हैं, तो सिंपली हम एंड्रॉइड के ऊपर क्लिक करेंगे। देन यहाँ पे आपको सबसे पहले जो फील्ड पास ऑन करनी है वो है आपका एंड्रॉइड पैकेज नेम, और इसको गेट करने के लिए आपको सिंपली अपना फ्लटर प्रोजेक्ट ओपन करना है। देन उसके अंदर आपको ये जाना है एंड्रॉइड फोल्डर के अंदर और यहाँ पे जो आपको ऐप फोल्डर शो हो रहा है इसके अंदर जो हमारी बिल्ड डॉट ग्रेडल फाइल होती है आपको ये फाइल ओपन करनी है। देन इसके अंदर आपको थोड़ा सा स्लाइड करना है और यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी के बाद जो भी आपको यहाँ पे शो हो रहा है सिंपली आप यहाँ से इसको कॉपी करना और इसको हमें पेस्ट करना। तो इसको हम यहाँ पे जाके पेस्ट कर देते हैं। देन यहाँ पे ऐप निकनेम है, ये आपका ऑप्शनल है। देन उसके बाद आपको यहाँ पे एस एच वन की प्रोवाइड करनी होती है। देन इसको मैं थोड़ा जूम करके आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ। देखिए अगर आप गूगल साइन इन या phone authentication यूज कर रहे हो तो यहाँ पे आपको S H A one key provide करना कंपलसरी है। अब मैं आपको ये शो कर देता हूँ कि आप एस एच ए वन की कैसे गेट करेंगे अपने पीसी से। उसके लिए सिंपली आपको कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करना है और वहाँ पे कमांड फायर करनी है। ये कमांड क्या है ये मैं आपको पहले शो कर देता हूँ। देखिए सिंपली आपको ये कमांड फायर करनी है और यहाँ पे डिफरेंस क्या होगा, देखिए यहाँ पे जो मेरे पीसी का यूजर नेम है वो एचपी है। यहाँ पे जो भी आपके पीसी का यूजर नेम होगा आपको सिंपली यहाँ पे वो पास ऑन करना है। तो आपको क्या करना है, सिंपली आप अपने सी ड्राइव में मूव करना, देन यूजर्स फोल्डर के अंदर, देन उसके बाद आपका जो भी यूजर नेम शो अप हो रहा होगा आपके पीसी के अंदर यहाँ पे आपको सिर्फ वो रिप्लेस करना है। उसके बाद आपको ये एज इट इज कमांड यहाँ से कॉपी करनी है और आपको ये पेस्ट करनी है अपने कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर। तो यहाँ से हम कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करते हैं, यहाँ पे हम टाइप करते हैं सीएमडी और उसके बाद सिंपली ये कमांड आपको यहाँ पे पेस्ट कर देनी है। तो इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ और इस कमांड को पेस्ट करते हैं। उसके बाद आपको एंटर बटन हिट करनी है और ये आपसे पासवर्ड मांगेगा। अब यहाँ पे जनरली जो हमारा पासवर्ड होता है वो आपका स्मॉल लेटर्स में होता है एंड्रॉइड। सिंपली आप इसको ही टाइप करोगे। तो हम वापस से चलते हैं कमांड प्रॉम्प्ट में और यहाँ पे टाइप करते हैं A N D R O I D. उसके बाद आपको यहाँ पे एंटर बटन हिट करनी है और नीचे आपको एस एच ए वन और S H A two fifty six की गेट हो जाएगी। तो सिंपली एंटर बटन को हम हिट करते हैं। देखिए नीचे आपको यहाँ पे शो हो रही है एस एच ए वन की और S H A two fifty six की। तो सिंपली ये की आपको यहाँ से कॉपी करनी है और आपको पेस्ट करनी है अपने फायरबेस कंसोल के अंदर। तो इसको यहाँ से मिनिमाइज करते हैं और इस की को हम चल के पेस्ट करते हैं। देन उसके बाद सिंपली आपको यहाँ रजिस्टर ऐप के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपकी Google services dot JSON file generate हो जाएगी। तो उसको हम डाउनलोड करेंगे और अपने फ्लटर प्रोजेक्ट के अंदर आपको इसको चल के प्लेस करना है। ओके, अब इस स्टेप के अंदर आपको थोड़ा सा केयरफुल होना है। सबसे पहला स्टेप, जब आप इस फाइल को डाउनलोड करेंगे तो अगर इसका नेम चेंज होता है तो आपको वापस से इसका नेम सेम करना होगा और इसका नेम सिर्फ यही होना चाहिए गूगल सर्विसेज डॉट जेसन। और सेकंड, इस फाइल को आपको प्लेस कहाँ करना है, आपको इस फाइल को प्लेस करना है एंड्रॉइड के अंदर, जो आपका ऐप फोल्डर होता है उसके अंदर जाके आपको इस फाइल को प्लेस करना है। यह मैं आपको शो कर देता हूँ पहले वी एस कोड में कि आपको इसे प्लेस कहाँ करना है। तो यहाँ से वी एस कोड ओपन करते हैं। अब देखिए ये रहा हमारा एंड्रॉइड फोल्डर, देन उसके बाद ये रहा हमारा ऐप फोल्डर। इस ऐप फोल्डर के अंदर ही आपको अपनी Google services dot JSON file place करनी है। ओके, तो इस फाइल को सबसे पहले हम डाउनलोड करते हैं। अब सिंपली इस फाइल को हम यहाँ से ड्रैग करते हैं और अपने वी एस कोड में जाके इसे ड्रॉप करते हैं। तो सिंपली इस ऐप फोल्डर के अंदर आपको ये ड्रॉप करनी है। अब यहाँ पे देखिए जो हमारे फाइल का नेम था वो चेंज हो चुका है, तो सिंपली आपको इसे रीनेम करना है और यहाँ पे जो आपको लास्ट में 16 शो हो रहा है इसको आपको रिमूव करना है और जो स्पेस है इसको भी आपको यहाँ से रिमूव करना है। देन सिंपली एंटर बटन आपको हिट करनी है। ओके, तो यहाँ पे जो हमारा सेकंड स्टेप था वो भी कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद आपको क्लिक करना है नेक्स्ट बटन के ऊपर और यहाँ पे आपको चूज करना है ग्रूवी बिल्ड डॉट ग्रेडल और यहाँ पे आपको चेंजेस करने हैं project level build dot Gradle. अब देखिए यहाँ पे हमारी दो बिल्ड डॉट ग्रेडल होती है, पहली हमारी project level build dot Gradle और दूसरी जो आपकी होती है वो होती है app level build dot Gradle. यह मैं आपको पहले वी एस कोड में चल के शो कर देता हूँ कि किस फाइल में हमें कहाँ पे कब चेंजेस करने हैं। तो यहाँ पे चलते हैं वी एस कोड के अंदर। देखिए सबसे पहले जब आप अपना एंड्रॉइड फोल्डर ओपन करेंगे तो आपको नीचे आए एक build dot Gradle file show होगी। ये फाइल होती है हमारी project level build dot Gradle. उसके बाद अगर आप ये ऐप फोल्डर ओपन करेंगे तो इसके अंदर आपको एक और बिल्ड डॉट ग्रेडल शो होती है और ये होती है हमारी app level build dot Gradle. तो सबसे पहले जो हमें चेंजेस करने हैं वो हमें करने हैं project level build dot Gradle के अंदर। तो इसमें हमें क्या चेंजेस करने हैं, देखिए अब इस फाइल के अंदर हमें ये लाइन पेस्ट करनी है। अगर आपके पास प्लगइन प्रेजेंट है तो आप डायरेक्टली ये लाइन एज इट इज उसके अंदर प्लेस कर देना। तो सिंपली इस लाइन को कॉपी करते हैं और चलते हैं अपनी project level build dot Gradle के अंदर। अब देखिए इस फाइल के अंदर हमें कोई भी प्लगइन शोप नहीं हो रहे हैं। अगर आप में प्लगइन शोप हो रहे हैं तो सिंपली इस लाइन को प्लगइन्स के अंदर पेस्ट कर देना। अगर वो शोप नहीं हो रहे हैं तो आपको यहाँ डिपेंडेंसीज के अंदर ये लाइन पेस्ट करनी है। अब यहाँ पे जब आप इस लाइन को पेस्ट करेंगे तो यहाँ पे आपका फॉर्मेट थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। आपको यहाँ पे आईडी की जगह classpath करना है, यहाँ से आपको ये वर्जन रिमूव करना है, अप्लाई फॉल्स रिमूव करना है और यहाँ पे आप जीसम के बाद आपको कोलन्स यूज करना है और यहाँ पे वर्जन भी चेंज करना है। तो सिंपली मैं इस लाइन को यहाँ से रिमूव करता हूँ और जो लाइन यहाँ पे हमने ऊपर कमेंट आउट कर रखी है सिंपली आपको ये लाइन यहाँ पे पेस्ट करनी है और ये लाइन सिंपली मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में पास ऑन कर दूंगा, आप इसको एज इट इज इस फाइल के अंदर पेस्ट कर देना। उसके बाद सिंपली इस फाइल को सेव करना, देन इसको क्लोज कर देना। अब हमारा जो project level build dot Gradle था वहाँ पे हमारे सारे चेंजेस कंप्लीट हो चुके हैं। देन उसके बाद अब आपको चेंज करने हैं app level build dot Gradle के अंदर। इसके अंदर सबसे पहले प्लगइन्स के अंदर आपको ये दोनों प्लगइन एड ऑन करने हैं। देखिए जो आपका पहला प्लगइन है यहाँ पे आईडी com android dot application ये बाय डिफॉल्ट हमारा प्रेजेंट होता है। आपको सिंपली ये नीचे वाला प्लगइन यहाँ से कॉपी करना है और इसको हमें पेस्ट करना है। तो इसको हम कॉपी करते हैं, ओपन करते हैं अपना वी एस कोड और इस बार ऐप लेवल जो हमारी बिल्ड डॉट ग्रेडल होती है उसको आपको ओपन करना है और इसमें आपको यहाँ टॉप पे जाना है। अब इस फाइल के अंदर देखिए बाय डिफॉल्ट जो हमारा पहला प्लगइन था वो प्रेजेंट है, सिंपली आपको यहाँ पे दूसरा प्लगइन पेस्ट करना है। तो सिंपली हम यहाँ पे पेस्ट करते हैं। देन इस फाइल के अंदर जो आपको सेकंड चेंज करना है वो आपको जाना है अपनी डिपेंडेंसीज के अंदर और नीचे आपको ये लाइन कॉपी करके पेस्ट करनी है। तो सिंपली इसको कॉपी करते हैं और ओपन करते हैं वी एस कोड और इसको आप एकदम बॉटम में जाओगे तो आपको डिपेंडेंसी शो हो रही होंगी। इसके अंदर आप ये लाइन सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर देना।
देन उसके बाद इस फाइल को आप सेव करना और यहाँ पे हमारे इस फाइल के भी सारे चेंजेस कंप्लीट हो चुके हैं। ओके, देन उसके बाद सिंपली आपको बैक आना है और यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। देन उसके बाद क्लिक करना है आपको कंटिन्यू टू कंसोल के ऊपर। अब यहाँ पे जो आपको लास्ट स्टेप परफॉर्म करना है वो आपको क्या करना है, आपका phone authentication आपको इनेबल करना है। तो सिंपली आप यहाँ से बिल्ड के ऊपर क्लिक करना, देन आप ऑथेंटिकेशन के ऊपर क्लिक करना, देन यहाँ पे आपको क्लिक करना है गेट स्टार्टेड के ऊपर और यहाँ नीचे आपको नेटिव प्रोवाइडर्स में यहाँ पे आपको फोन शो हो रहा है, सिंपली आपको इसे ओपन करना है और यहाँ से इसे इनेबल कर लेना है। देन सिंपली आप यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक करोगे तो आपका ये phone authentication इनेबल हो जाएगा। देन यहाँ पे देखिए अब आपका स्टेटस इनेबल्ड हो चुका है और यहाँ यूजर्स के अंदर अभी आपको कोई भी यूजर शो अप नहीं हो रहा है। ओके, तो हमारा फायरबेस का जितना भी सेटअप पार्ट था वो कंप्लीट हो चुका है। अब हमें जो हमें फ्लटर के साइड का सेटअप पार्ट था उसको कंप्लीट करना है, जिसमें हमें पैकेजेस अपग्रेड करने हैं और कुछ फाइल्स के अंदर हमें चेंज करना है। तो इसके लिए सिंपली आपको विजिट करना है pub डॉट डेव के ऊपर और वहाँ पे जो आपका सबसे पहला पैकेज आपको यूज करना है वो आपको यूज करना है फायरबेस ऑथ। तो सिंपली इस पैकेज का आपको यहाँ से वर्जन कॉपी करना है और आपको ओपन करनी है अपनी pubspec डॉट एम एल फाइल। इसको हम थोड़ा स्लाइड करते हैं और सिंपली यहाँ पे इस पैकेज को आपको पेस्ट करना है। ओके, और यहाँ पे मेन डॉट डार्ट में भी आपको दो चेंजेस परफॉर्म करने हैं। तो यहाँ से आपको ओपन करना है एग्जाम्पल और यहाँ से जो आपको यहाँ पे ये दो लाइन शो हो रही है ये मैं आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ। पहले ही आपकी ये विजिट फ्लटर बाइंडिंग और सेकंड आपका ये फायरबेस इनिशियलाइज ऐप। इन दोनों लाइन्स को सिंपली आपको यहाँ से कॉपी करना है और अपनी मेन डॉट डार्ट फाइल के अंदर इन्हें आपको प्लेस करना है। ओके, तो यहाँ से हम ओपन करते हैं अपना वी एस कोड और आपकी जो मेन डॉट डॉट फाइल होती है उसमें आप जो आपका मेन फंक्शन होता है इसको आप असिंक्रोनस फंक्शन में कन्वर्ट कर लेना और आपको यहाँ पे ये दोनों लाइन्स यहाँ पे पेस्ट करनी है। सबसे पहली लाइन आपकी है विजिट फ्लटर बाइंडिंग और दूसरी है आपकी यहाँ पे Firebase dot initialize app. Okay, then उसके बाद जो आपको यहाँ पे सेकंड पैकेज पर अपग्रेड करना है उसके लिए आपको यहाँ पे सिंपली टाइप करना है फायरबेस कोर और इसको आपको ओपन करना है। यहाँ पे जो आपको सेकंड पैकेज शो हो रहा है इसका वर्जन सिंपली आपको यहाँ से कॉपी करना है और पेस्ट करना है अपनी pubspec डॉट एम एल फाइल के अंदर। ओके, देन उसके बाद जो हम थर्ड पैकेज यूज करेंगे स्नैक बार्स और नेविगेशन के लिए वो है हमारा गेट पैकेज। तो सिंपली आपको यहाँ पे सर्च करना है गेट, तो हम ओपन करेंगे और इसका वर्जन यहाँ से कॉपी करेंगे। तो सिंपली इसका वर्जन आपको यहाँ से कॉपी करना है और पेस्ट करना है अपनी pubspec डॉट एम एल फाइल के अंदर। ओके, और उसके बाद आपको जाना है मेन डॉट डार्ट फाइल के अंदर और यहाँ पे जो आपका मटेरियल ऐप होता है उसकी जगह सिंपली आपको यहाँ पे गेट मटेरियल ऐप करना है। ओके, अब जो हम लास्ट पैकेज यूज कर रहे हैं ये हमारा ऑप्शनल पैकेज है। अगर आप सिंपली टेक्स्ट फील्ड के अंदर अपना ओटीपी फिल आउट करना चाहते हो तो इस पैकेज को यूज मत करना। तो इस पैकेज को यूज करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे टाइप करना है पिनपुट पैकेज, देन इस पैकेज को हम सर्च करते हैं, देन सिंपली आपको यहाँ से इसका वर्जन कॉपी करना है। अब ये हमें क्या फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करता है ये मैं आपको शो कर देता हूँ। देखिए ये आपको कुछ इस टाइप से बॉक्सेस प्रोवाइड करता है जिसके अंदर आप अपना ओटीपी या एसएमएस फिल आउट कर सकते हैं। ओके, तो सिंपली इस पैकेज को यहाँ से कॉपी करते हैं और आपको पेस्ट करना है अपनी pubspec डॉट एम एल फाइल के अंदर। ओके, तो अब हमारा फ्लटर के साइड का सेटअप पार्ट भी कंप्लीट हो चुका है। अब स्टार्ट करते हैं अपना कोडिंग पार्ट। तो ये सारी फाइल्स हम यहाँ से क्लोज करते हैं। अब यहाँ पे जो हमने सबसे पहली क्लास कॉल करी है अपने मेन डॉट डार्ट से, वो है हमारी रैपर क्लास। ये क्लास मैं आपको ओपन करके एक्सप्लेन कर देता हूँ कि यहाँ पे हमने क्या लॉजिक कोड किया है। तो ओपन करते हैं अपनी रैपर डॉट डार्ट। अब देखिए इस क्लास के अंदर सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपना स्ट्रीम बिल्डर कोड करेंगे।
अब स्ट्रीम के अंदर आप लिसन करोगे Firebase auth dot instance dot auth state changes. अब यहाँ पे अगर इसके अंदर डेटा प्रेजेंट होगा तो हम रिडायरेक्ट कर जा रहे हैं अपने होम पेज के अंदर। अगर डेटा प्रेजेंट नहीं है तो यूजर को हम रिडायरेक्ट करा रहे हैं अपने फ़ोन होम क्लास के अंदर, जो आपका यहाँ पे पेज शो अप हो रहा है। इसके अंदर यूजर अपना Phone number एंटर करेगा। तो अब चलते हैं फ़ोन होम क्लास के अंदर और यहाँ पे मैं आपको इसका कोड एक्सप्लेन कर देता हूँ। अब इस क्लास के अंदर सबसे पहले हमने यहाँ पे अपना एक text editing controller variable create किया है, ताकि जो भी वैल्यू यूजर इस टेक्स्ट फील्ड के अंदर एंटर करे उस वैल्यू को हम गेट कर सकें इस वेरिएबल के अंदर। उसके बाद इस फंक्शन को मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। पहले मैं आपको यूआई पार्ट यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे सिंपली हमने क्या किया है, अपना इमेज विजिट यूज़ किया ताकि हम यहाँ पे अपनी इमेज शो अप करा सकें। देन यहाँ पे हमने दो टेक्स्ट विजिट यूज़ करें जो आपको यहाँ पे शो हो रहा है। देन यहाँ पे हमने अपना कोड किया है टेक्स्ट फील्ड और अपनी बटन। सबसे पहले आपको मैं ये टेक्स्ट फील्ड शो कर देता हूँ जो हमने यहाँ पे क्रिएट करी है। अब इस टेक्स्ट फील्ड को क्रिएट करने के लिए सिंपली हमने यूज़ किया अपना टेक्स्ट फील्ड विजिट। इसके अंदर जो हमारी कंट्रोलर प्रॉपर्टी होती है, इसके अंदर हमने अपना टेक्स्ट एडिटिंग कंट्रोलर पास किया है जो हमने यहाँ टॉप पे क्रिएट किया था। ओके, देन उसके बाद सिंपली नीचे तो हमारा सिर्फ डेकोरेशन पार्ट है जो आपको यहाँ पे शो अप हो रहा है। उसके बाद जो आपको यहाँ लास्ट में बटन शो अप हो रही है रिसीव ओटीपी, ये मैं आपको यहाँ पे शो अप कर देता हूँ। इसको ओपन करते हैं तो ये हमारी एक एलिवेटेड बटन है जिसका जो ऑन प्रेस्ड इवेंट होता है उस पर हमने अपना ये फंक्शन कॉल कराया सेंड कोड जो हमने टॉप पे कोड किया और नीचे हमने सिंपली यहाँ पे अपना डेकोरेशन पार्ट कोड किया है जो आपको यहाँ पे बटन का शो अप हो रहा है। अब मैं आपको ये फंक्शन एक्सप्लेन कर देता हूँ जो ट्रिगर होगा जब हम इस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो चलते हैं सेंड कोड फंक्शन के ऊपर, इसको ओपन करते हैं। अब ये फंक्शन हमारा यहाँ पे असिंक्रोनस फंक्शन होगा क्योंकि नीचे हम जो ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे उसमें कुछ टाइम लग सकता है। एंड देन यहाँ पे आप यूज करोगे अपना ट्राई कैच ब्लॉक और यहाँ पे एक्सेप्शन को कैच करने के लिए सिंपली आप यहाँ पे यूज कर सकते हो Firebase Auth एक्सेप्शन और जो भी एक्सेप्शन है उसको स्नैक बार्स के थ्रू आप यूजर को नोटिफाई कर सकते हो। अब मैं यहाँ पे कोड एक्सप्लेन करता हूँ जिसकी हेल्प से हम यूजर के Phone number के ऊपर ओटीपी सेंड करेंगे। सबसे पहले आपको यूज करना है यहाँ पे अवेट कीवर्ड और यहाँ पे आपको टाइप करना है Firebase Auth जो आपने पैकेज पर अपग्रेड किया था डॉट इंस्टेंट और उसके अंदर हमें फंक्शन प्रोवाइड होता है वेरीफाई Phone number. इसके अंदर आपको कुछ मेथड्स और वेरिएबल्स प्रोवाइड होते हैं जिनको आपको यहाँ पे डिफाइन करना होता है। इसके अंदर जो हमारा फर्स्ट पैरामीटर है वो है हमारा Phone number. इसके सामने आपको वो Phone number पास करना होता है जिस डिवाइस के ऊपर आप ओटीपी सेंड करना चाहते हो और यहाँ पे जो भी आपका Phone number होगा उससे पहले आपको यहाँ पे कंट्री कोड भी यूज करना होगा। और Phone number गेट करने के लिए सिंपली हमने जो टेक्स्ट एडिटिंग कंट्रोलर बनाया उसके बाद आपको टाइप करना होगा डॉट टेक्स्ट। तो यहाँ से जो भी वैल्यू हम इस टेक्स्ट फील्ड के अंदर एंटर करेंगे वो आपको यहाँ पे अपेंड हो जाएगी। ओके, देन उसके बाद सेकंड होता है हमारे यहाँ पे वेरिफिकेशन कंप्लीटेड फंक्शन। अब ये फंक्शन हमारा कब ट्रिगर होता है, देखिए आपके फोन में ओटीपी आया, अपने आप वो ओटीपी फिल आउट हो गया और आप एप्लीकेशन में साइन इन हो गए, तो उसके लिए आपको यहाँ पे लॉजिक कोड करना होता है। लेकिन अगर आपके फोन में ओटीपी आया, आपको मैनुअल फिल आउट करना है, तो हमारा ये फंक्शन ट्रिगर नहीं होता है। ओके, देन हमारा नेक्स्ट होता है वेरिफिकेशन फेल्ड फंक्शन। अब इसमें क्या होता है, जो भी अगर आपको यहाँ पे एरर शो अप होंगे, मान लीजिए यहाँ पे आपने गलत Phone number एंटर किया या आपने यहाँ पे गलत कंट्री कोड एंटर किया, तो आपको फायरबेस से एरर्स प्रोवाइड होंगे। तो सिंपली आप इसके अंदर उस एरर को कैच कर सकते हो और स्नैक बार्स के थ्रू सिंपली आप यहाँ पे यूजर को नोटिफाई कर सकते हो कि आपकी यहाँ पे क्या एरर शो अप हुई है। देन उसके बाद होता है हमारा कोड सेंड फंक्शन। ओके, ये हमारा इंपॉर्टेंट फंक्शन है क्योंकि अब क्या होगा, इसके अंदर आपको दो चीजें प्रोवाइड होती हैं। पहला तो आपका वेरिफिकेशन आईडी और सेकंड होता है यहाँ पे एक टोकन, और ये टोकन आपका नल भी हो सकता है, तो यहाँ पे इंटीजर के बाद आपको यहाँ पे चेक करना होगा। ओके, अब यहाँ पे आपको जो ये वेरिफिकेशन आईडी मिली है इसको ही आप नेक्स्ट स्क्रीन में पास करोगे। अब ये फंक्शन हमारा कब ट्रिगर होता है, देखिए जैसे ही हम यूजर के डिवाइस के ऊपर ओटीपी सेंड कर देंगे तो ये फंक्शन ट्रिगर होगा। देन उसके बाद इसके अंदर का लॉजिक आपको यहाँ पे अपने हिसाब से इंप्लीमेंट करना है। तो आपको क्या करना है, सिंपली इस स्क्रीन से ओटीपी स्क्रीन के ऊपर नेविगेट करना है। तो हम यहाँ पे यूज करेंगे गेट डॉट टू, अपनी स्क्रीन का नाम जिसपे आप नेविगेट करना चाहते हो, और उस स्क्रीन में आपको ये वेरिफिकेशन आईडी भी पास करनी होती है क्योंकि वहाँ पे आप क्रेडेंशियल्स क्रिएट करोगे इस वेरिफिकेशन आईडी की हेल्प से। तो सिंपली हमने क्या किया है, इस पेज के अंदर यहाँ पे वेरिफिकेशन आईडी पास ऑन कर लिए, और ये मैं आपको अभी शो अप करा दूंगा कि हम ओटीपी पेज के अंदर कंस्ट्रक्टर में ये वेरिफिकेशन आईडी कैसे गेट करेंगे। अब यहाँ पे टोकन यूज हम क्यों करते हैं, देखिए अगर आपका मान लीजिए जो भी आपने कोड सेंड किया वो एक्सपायर हो गया तो रिसेंड करते टाइम आपको इस टोकन की नीड होगी। और लास्ट होता है यहाँ पे हमारा code auto retrieval time out function. अब ये फंक्शन हमारा जब ट्रिगर होता है, मान लीजिए आपने कोड सेंड किया डिवाइस के ऊपर और वो ओटीपी एक्सपायर हो गया, उसके बाद आपको जो भी ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं तो सिंपली आप इस ब्रैकेट के अंदर अपना लॉजिक कोड कर सकते हो। ओके, अब चलते हैं ओटीपी पेज के ऊपर और इसके अंदर का कोड मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो चलते हैं ओटीपी पेज के अंदर। अब यहाँ पे ओटीपी पेज के अंदर सबसे पहला काम आपको क्या करना है, एक वेरिएबल क्रिएट करना है और कंस्ट्रक्टर के अंदर इस वेरिएबल को आपको यहाँ पे रिक्वायर्ड डिफाइन करना है, ताकि अगर आप इस स्क्रीन पे मूव कर रहे हो तो यहाँ पे वेरिफिकेशन आईडी पास करना कंपलसरी होगा, जो हम यहाँ से पास कर रहे हैं। इस पैरामीटर के अंदर हम अपनी वेरिफिकेशन आईडी पास कर रहे हैं जो हमें इस फंक्शन के अंदर से गेट हो रही थी। ओके, तो अब चलते हैं ओटीपी डॉट डार्ट पेज पे। अब इस क्लास के अंदर हमने सबसे पहले अपने एक वेरिएबल क्रिएट किया जिसके अंदर हम अपना ओटीपी स्टोर करेंगे और इस फंक्शन को मैं आपको अभी एक्सप्लेन करता हूँ। पहले आपको यूआई पार्ट यहाँ पे शो अप कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो यूआई पार्ट शो होगा वो कुछ इस टाइप का होगा। इसको मैं थोड़ा यहाँ पे रखता हूँ और आपको एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले हमने अपना एक इमेज विजिट यूज़ किया जो आपको यहाँ टॉप पे इमेज शो हो रही है। देन उसके बाद हमने यूज़ किया अपने टेक्स्ट विजिट, तो आपको यहाँ पे शो हो रहा है, और जो हमने यहाँ पे नंबर कोड किया है वो आपको यहाँ पे हार्ड कोड शो हो रहा है। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे वो नंबर शो कर सकते हो जिसके ऊपर आपने ओटीपी सेंड किया है। तो सिंपली आप क्या करोगे, देखिए जैसे आपने यहाँ पे वेरिफिकेशन आईडी के लिए वेरिएबल क्रिएट किया था, यहाँ पे सिंपली एक और वेरिएबल क्रिएट करना Phone number, और यहाँ पे उस वेरिएबल को भी आप रिक्वायर्ड कर देना। और सिंपली पहले आप एक पैरामीटर सेंड कर रहे थे यहाँ से लॉगिन स्क्रीन से, अब यहाँ से आप वेरिफिकेशन आईडी और Phone number भी पास कर देना। ओके, देन उसके बाद जो आपको यहाँ पे बॉक्सेस शो अप हो रहे हैं उसको हमने कोड किया, तो उसको कोड करने के लिए यूज़ किया हमने अपना इनपुट पैकेज जो यहाँ पे हमने यूज़ किया है। और हम क्या कर रहे हैं, देखिए जो इसका ऑन चेंज हमारा फंक्शन होता है उसके अंदर कोड के अंदर हम वो वैल्यू सेट करा रहे हैं जो भी यूजर ने इन बॉक्सेस के अंदर फिल आउट करी होगी। अगर आपने पिनपुट पैकेज यूज नहीं किया है तो इसको चेकआउट करने के लिए मैं ऊपर आई बटन पे आपको लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप इसको चेकआउट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से आप कंटिन्यू कर सकते हो। और यहाँ पे अभी आप सिर्फ लर्न कर रहे हो तो आप पिनपुट की जगह टेक्स्ट फील्ड भी सिंपल यूज कर सकते हो ओटीपी फिल आउट करने के लिए। देन उसके बाद हमने अपनी बटन कोड करी है जो आपको यहाँ बॉटम में शो अप हो रही है, तो इस बटन को मैं आपको यहाँ शो अप कर देता हूँ। अब इस बटन का जो ऑन प्रेस्ड इवेंट होता है इस पर हमने ट्रिगर किया है अपना साइन इन फंक्शन जो हमने टॉप पे कोड किया है, और नीचे सिंपली हमने यहाँ पे इसे डेकोरेशन का कोड अप्लाई किया है। ओके, तो इस फंक्शन को ओपन करते हैं और मैं आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ। तो ये रहा टॉप पे हमारा फंक्शन।
इस फंक्शन को भी आपको असिंक्रोनस फंक्शन में कन्वर्ट करना है, क्योंकि नीचे जो आप मेथड्स यूज कर रहे हो उसमें कुछ टाइम लग सकता है। यहाँ पे सबसे पहले आपको क्रिएट करने हैं अपने क्रेडेंशियल्स। अब क्रेडेंशियल्स क्रिएट करने के लिए आप क्या करोगे, आपको टाइप करना है phone auth provider dot credentials और इसके अंदर आपको दो चीज़ें पास करनी है। पहली आपकी वेरिफिकेशन आईडी जो हमें प्रीवियस स्क्रीन से मिली थी, और दूसरा आपका एसएमएस कोड जो आपको ओटीपी के थ्रू प्रोवाइड हुआ है। ओके, तो यहाँ पे वेरिफिकेशन आईडी के सामने आप टाइप करना विजिट डॉट वी I D. अब देखिए विजिट डॉट वी I D क्या है, आपने जो वेरिएबल यहाँ पे कोड किया है इसके अंदर की वैल्यू गेट करने के लिए सिंपली आपको टाइप करना होता है विजिट डॉट वी I D. अब एसएमएस के सामने सिंपली आप इस कोड वेरिएबल को पास कर देना जो हमने टॉप पे क्रिएट कराया था, जिसके अंदर वैल्यू वो स्टोर होगी जो आपने इस बॉक्सेस के अंदर फिल आउट करी होगी। उसके बाद हम यूज़ करेंगे अपना ट्राई कैच ब्लॉक और यहाँ से हम यूज़ करेंगे फायरबेस ऑथ डॉट इंस्टेंस, और जो हमें फंक्शन प्रोवाइड होता है साइन इन विद क्रेडेंशियल्स, इसके अंदर हमें अपने क्रेडेंशियल्स पास करने हैं जो हमने यहाँ पे वेरिएबल कोड किया है। देन उसके बाद सिंपली आप यूज़ करोगे डॉट देन और यहाँ पे आपको टाइप करना है कि अब आपको कौन सी स्क्रीन में मूव करना है जब आपका यूजर सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका होगा। तो हमने क्या किया है, गेट डॉट ऑफ ऑल, मतलब सारी स्क्रीन को रिमूव कर दो और जो हमने रैपर क्लास कोड करी है वहां से हमारा कोड दोबारा से रिस्टार्ट करो। तो इस बार क्या होगा, रैपर जब हमारी रिस्टार्ट होगी तो यहाँ पे उसके बाद स्नैपशॉट में डाटा होगा, तो हम डायरेक्टली होम पेज में रिडायरेक्ट हो जाएंगे। और यहाँ पे अगर कोई भी एरर आती है तो उनको कैच करने के लिए हमने यूज़ किया है अपने एक्सेप्शन ब्लॉक्स। और यहाँ पे मोस्टली जो आपको एरर शो होंगी वो किस टाइप की होंगी, देखिए आपने ओटीपी अगर रॉन्ग फिल आउट कर दिया तो ये आपका ट्रिगर हो जाएगा। तो यहाँ से सिंपली आप यूजर को शो करा सकते हो, जैसे हमने स्टार्टिंग में वीडियो के शो किया था इनवैलिड कोड। और यहाँ पे जो आपको सेकंड एरर शो हो सकती है, मान लीजिए जो भी आपके डिवाइस में ओटीपी आया था वो एक्सपायर हो गया, उसको आप अगर अब एंटर करोगे तो सिंपली आपका ये ब्लॉक ट्रिगर हो जाएगा। और यहाँ पे आपको थर्ड भी एरर शो हो सकती है, अगर आपने सेम phone number से मल्टीपल टाइम्स लॉगिन किया तो मे बी आपको यहाँ पे थोड़े टाइम की एरर शो हो सकती है कि this device is now blocked for some time. Okay, तो यहाँ से क्या होगा, हम अपने रैपर क्लास के ऊपर रिडायरेक्ट हो जाएंगे और रैपर क्लास के बाद इस बार स्नैपशॉट में डेटा होगा तो हम अपने होम पेज में रिडायरेक्ट हो जाएंगे, जो मैं आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ। इस क्लास के अंदर सबसे पहले हमने अपना एक यूजर ऑब्जेक्ट बनाया है, जिसको क्रिएट करने के लिए आपको टाइप करना है Firebase auth dot instance dot current user. अब इस यूजर वेरिएबल के अंदर आपकी सारी डिटेल्स स्टोर्ड होंगी। देन उसके बाद यहाँ पे हमने यूआई पार्ट में क्या किया है, सिंपली बॉडी के अंदर सेंटर में अपना टेक्स्ट यूज किया है और phone number शो अप कराने के लिए आपको यहाँ पे सिंपली टाइप करना है अपना ऑब्जेक्ट जो आपने यहाँ टॉप पे कोड किया है। उसके बाद आपको यहाँ पे चेक करना है कि ये नल तो नहीं है। देन उसके बाद आपको टाइप करना है डॉट Phone number, मतलब जिस भी Phone number से आप लॉग इन होगे वो आपके यहाँ सेंटर में अपने यूजर के होम पेज में शो अप हो जाएगा। देन यहाँ पे हम बॉटम में बनाएंगे अपनी फ्लोटिंग एक्शन बटन, उसके ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो आप साइन आउट हो जाओगे। और साइन आउट के लिए सिंपली हमने यहाँ पे एक फंक्शन कोड किया है, इसके लिए आपको सिंपली टाइप करना है Firebase auth dot instance dot sign out. तो इससे क्या होगा, जिस भी यूजर से आपने लॉगिन किया होगा सिंपली आप साइन आउट हो जाओगे और रैपर हमारा दोबारा से कॉल होगा। इस बार रैपर के पास कोई भी डेटा नहीं होगा तो आप लॉगिन स्क्रीन में दोबारा से रिडायरेक्ट हो जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे इस एप्लीकेशन को मैं रिस्टार्ट करके आपको दोबारा से रन करके शो कर देता हूँ। इसको हम यहाँ से मिनिमाइज करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम एंटर करेंगे अपना Phone number. अब क्लिक करते हैं रिसीव ओटीपी बटन के ऊपर।
यहाँ पे अगर आपका कैप्चा वेरिफिकेशन सक्सेसफुल होता है तब आप मूव करोगे ओटीपी स्क्रीन के ऊपर। तो यहाँ पे अभी ये चेक हो रहा है। तो यहाँ से हमारा वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका था। अब हम मूव कर रहे हैं अपने ओटीपी वेरिफिकेशन स्क्रीन के ऊपर। अब देखिए टॉप पे आपको एक एसएमएस शो हो रहा है जिसके अंदर आपका ओटीपी है। तो सिंपली इस ओटीपी को हम फिल आउट करते हैं। ये है five eight one six five five. तो यहाँ पे अपन टाइप करते हैं five eight one six five five. Then उसके बाद आप प्रेस करना है वेरीफाई एंड प्रोसीड बटन के ऊपर। तो यहाँ पे पहले ओटीपी चेक करेगा और यहाँ से हम होम पेज में रिडायरेक्ट हो गए। ओके, और जो आपको यहाँ पे देखिए सेंटर में Phone number शो हो रहा है, ये हम यहाँ से यूज कर रहे हैं यूजर डॉट Phone number. और लास्ट में हमने कोड करी अपनी फ्लोटिंग एक्शन बटन। इसके ऊपर अगर आप प्रेस करोगे तो देखिए हमारा ये फंक्शन ट्रिगर होगा साइन आउट फंक्शन, जो हमने टॉप पे कोड किया। तो जैसे ही आप इस साइन आउट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे ये फंक्शन हमारा ट्रिगर होगा, आप यहाँ से साइन आउट हो जाओगे। तो अब क्या होगा, देखिए रैपर में जो हमने स्ट्रीम बिल्डर यूज किया था ये हमारा दोबारा से ट्रिगर होगा और इस बार इसके पास कोई भी डेटा नहीं होगा, तो ये रिडायरेक्ट कर देगा हमें फ़ोन होम, जो कि हमारा लॉगिन पेज था। तो क्लिक करते हैं इस फ्लोटिंग एक्शन बटन के ऊपर और ये हम रिडायरेक्ट हो गए अपने लॉगिन पेज के अंदर। और यहाँ पे मैं आपको शो कर देता हूँ कि आपका यूजर भी क्रिएट हो चुका होगा फायरबेस के अंदर। तो सिंपली यहाँ से फायरबेस ओपन करते हैं, देन यूजर्स को हम यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो आपका यहाँ पे Phone number शो हो जाएगा जो आपने यहाँ पे लॉगिन के टाइम पे यूज किया होगा। ये देखिए, ओके। तो अगर हम इस वीडियो को रैप अप करें कि Phone Authentication हम कैसे अप्लाई करेंगे, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना प्रोजेक्ट क्रिएट करना है। उसके बाद आपको डाउनलोड करनी है Google services dot JSON file, S H A one की प्रोवाइड करनी है और बिल्ड डॉट ग्रेडल के अंदर चेंजेस करने हैं। उसके बाद आपको अपने पैकेज पर अपग्रेड करने हैं और मेन डॉट डार्ट के अंदर आपको विजिट बाइंडिंग और फायरबेस इनिशियलाइज यूज करना है और मटेरियल ऐप की जगह आप यूज करना है गेट मटेरियल ऐप अगर आप नेविगेशन और स्नैक बार इंप्लीमेंट कर रहे हो गेट पैकेज की हेल्प से। और यहाँ पे आपको दो फंक्शंस कोड करने हैं। पहले फंक्शन के अंदर आपको Phone number पास करना है विद कंट्री कोड और वहाँ पे जो आपका कोड सेंड फंक्शन होता है उसके अंदर आप अपना लॉजिक कोड करोगे। और जो हमारी OTP verification स्क्रीन होती है इसके अंदर जो आप फंक्शन कोड करोगे उसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले क्रेडेंशियल्स क्रिएट करना है। क्रेडेंशियल्स के अंदर आपको वेरिफिकेशन आईडी और एसएमएस पास ऑन करना है। देन सिंपली आप यूज करोगे sign in with credentials function. और लास्ट में यूजर्स की डिटेल आपको होम पेज में शो कराने के लिए उसका ऑब्जेक्ट क्रिएट करना होगा। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आएगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सी या फ्रेंड्स।